कहानी का सीरसक है रेल गाड़ी पिंकी बहुत प्यारी लड़की है पिंकी कच्छा दुसरी में पढ़ती है एक दिन उसने अपनी किताब में रेल गाड़ी देखी उसे अपनी रेल यात्रा याद आ गई जो कुछ दिन पहले पापा मम्मी के साथ की थी पिंकी ने चौक उठाई फिर क्या था दिवार पर रेल गाड़ी का इंजन बना दिया उसमें पहला डिब्बा जुड़ गया दोसरा डब्बा जुड़ गया जुडते जुडते कई सारे डब्बे जुड़ गये जग चौक खतम हो गया पिंकी उठी उसने देखा कच्छा के आधे दिवार पर रेलगाडी बन चुकी थी फिर क्या हुआ रेलगाडी दिल्ली गई, मुंबई गई, अमेरिका गई, नानी के घर गई और दादा जी के घर भी गई तो इस कहानी से में यही सिच्छा मिलती है, बच्चों के मनोबल को बढ़ाईए, कल के भविस्ट का निड़य आज से हुनने देए अगर ये कहानी आपनों को अच्छी लगी है, तो मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करें